हेलो फ्रेंड्स आपका दी फैमली ब्लोक में बहुत बहुत स्वागत है आज हम अलवारी और जो बैड है उनकी सैटिंग करेंगे जो ये गरम कपड़े ने बैड में रखेंगे क्योंकि अब गर्मी आ गई है और अभी जादे नहीं हुई है गर्मी और ये इसके पापाजी क अलवारी है विनायक के पापाजी की तो इनके भी गरम कपड़े रखने हैं ये और जो ये मोटी-मोटी रिजाई है ये भी रखनी है बस कंबली बाहर रखेंगे तो इसके लिए हमें सैटिंग करने पड़ेगी सारे बैड की चारों खानों की और अलवारी में जो ये पहले हमारे पुराने कपड़े यह निकालने पड़ेंगे बैड से और इसमें से सही कपड़े निकालेंगे और खराब कपड़े अलग कर देंगे और हम निकाल रहे हैं इसमें से जो हमें सही लग रहे हैं कि हाँ पहनने लाइक है तो रखेंगे और सब अलग कर देंगे और विनाएक के कपड़े भी बहुत सारे हो रहे है गरम तो भवी सेट करने हैं अभी आ पहार निकाल दिये एक साइड का खाना साफ कर दिया और एक साइड अभी दूसरी साइड कर रहे है देखे फ्रेंड से हमने करोशे से बनाया है यह हमने खुद बनाया था और यह अपनी फ्रेंड की लड़की के लिए बनाया था तो यह अभी रखा है और ये हमाई नानी ने हमाई लिए बनाए था उनकी यादगार है ये अपने हाथों से बनाए था ये मेज पोस्त और इन्हें एक अटाइची में रख देते हैं जो यूज नहीं होते ये देखे फ्रेंड्स ये गर्मियों के कपड़े बेटे के हैं और बहुत चोटे-चोटे कपड़े हैं तो इन्हें हम सेट करके रखेंगे अच्छे से देखिए ये अच्छे से फोल्ड कर दिया हमने आप इस तरीके से फोल्ड करोगे तो कम जंगा में बहुत सारे कपड़े आ जाएंगे और ये ने सेट कर लेते हैं जो मलब एक दो बार ही पैने हैं इसने और वो पनी में करके रख दिया हमने और देखे फ्रेंड्स ये बावु जब छोटा सा था तब के कपड़े आई है देखे कितने छोटे छोटे क्यूट से ये भी हमने समाल के रख रखे हैं हम ऐसी रखे रहते हैं समाल के देखे फ्रेंड्स कितने क्यूट लग रहे हैं ये कपड़े और इन्हें सब को पैक करके हम इसी अटैची में रख देंगे ये बावु की अटैची है और इसमें टावल है कमली है कि सब चीज इसी में रख देंगे और ये जनमास्ट में पे लिए थे तो ये अब छोटे हो ग अब बैट साफ हो गया अब ये देखिए अलबारी में से बाबुजी के गरम कपरे निकाल लेते हैं विनायक की और जो जादा मोटे मोटे है वो अलग कर देते हैं वो रख देते हैं और जो मतलब हलकी सर्दी है अभी सुबह साम की तो उसके लिए अभी हलकी जर्सी रख ल दिया और नए एक साइड में रख दिये और ये हम बाहर रखेंगे गरम बल्यान और पजामी और ये देखिए हमने फ्रेंट से एक बैग लिया और उसमें रख दिये इसमें हमने अपनी साड़ी और पैटिकोट्स रख पराने और अब हम अपने कपड़े निकाल लेते हैं देखिए फ्रेंट्स चाई पी लेंगे हम और ये हमने अपने गरम कपड़े भी एक बैग में रख दिये और एक कोटन की चुन्नी से हमने कवर कर दिया ये साब भी रहेंगे और जैसे अगली सर्दी भी निकालेंगे और ये नही जरसे आया हमारी ये अलग पन्या में करके रखेंगे देखिए फ्रेंट्स हमने ये अलबारी सैटिंग कर दिया है गरम कपड़े भी सर्दी और सोरी गर्मियों के कपड़े भी निकाल दिया हमने बाबु के वह साइड में टीशिट रख दी और जो अभी थोड़ी ठंड है उसके कपड़े अलग कर दिये और ये और देखिए फ्रेंट्स अपने अपने कपड़े भी सैट कर दिये नीचे गर्मियों के और अलबारी बिल्कुल सैट हो गई है और रूम भी हमारा सैट हो गया आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना बाई